हुआ कि सब जी ओले जा रहे थे सामने से तो मैंने ऐसे बालकनी बना रहे हैं और देखे देखने में पकने दूंगी और यहां तो हर इसका तीसरा दिन कोई ना पर जल्दी आती है तो मैंने कुछ पकोड़े जो बन गए थे किसी तरीके से खिला हैं मैंने का एक जरा सच्चक लेजिए आपको दिख भी रहा होगा कि मना के यहां से किसी तरीके से तो बड़े तो इंजॉय कर दो क्या हुआ कि हैस बैंड को राजमा और आलो जो है एक साथी बॉil करके तो यहां पर राजमा बनके रेटी हो गया आँ दे रही हूं चावल के साथ तो राजमा चावल बनके आपको सब्सक्राइब कि अजल देखने में कितना सुंदर लग रहा है और जो यह दुपट्टा ऐसे होते हैं जो छोटे होते हैं तो वो इतने अच्छे नहीं होते हैं लिचोड़ा तो इसके कपड़े भी बहुत अच्छे थे और यह जब मैं रखने लगी तो मैं जीत देखिया यहां पर मैंने अभी बैगन खरीदा है क्या है कि मेरे हस्परण जो उनको बैगन नहीं पसंद है तो बहुत कम लाते हैं जब मैं मंगाती हूं इस पेसली बोल के कि बैगन ला दीजेगा तब भले ले आए नहीं तो वो अपने मंद से कभी बैगन नहीं लाते हैं क्योंकि उनको बिल्कुल भी नहीं पसंद है और मुझे बहुत पसंद है बैगन तो क्या हुआ कि भाया सबजी ओले जा रहे थे सामने से तो मैंने ऐसे बालकनी से देखा कि ठेले लेके भाया जा रहे थे तो फिर मैंने सबची कट करके धुल करके फिर धर रगदिया था बनने के लिए तो हमारी सबची जो है इधर बन रही है तो पीच-पीच में इसको चला दे रहे हैं और बहुत दिनों के बाद अपनी मन पसंद की सबची आलू बैगल की बना रहे हैं और देखे देखने में कितना अच्छा अलगरा एकदम सिंपल तरीके से ही बनाया है मैंने लेकिन ऐसे आलू बैगल की सबची अगर आप सिंपल तरीके से भी बनाएंगे तो बहुत अच्छा लगेगा बूटी पराठे किसी भी चीज के साथ खाईए तो यहां पर मैं सबची को ढब करके अभी थोड़ी देर और प कोड़ी बनाया था सबची के साथ खाने के लिए और यहां पर यह देखिए बेटू जो है अपने पापा से अपने लिए खिलोने मंगाया था तो उसमें यह है ट्रेंकर है और यह था तो क्या है कि वह मतलब चान लेजिए हर दूसरी तीसरे दी मतलब उसका कोई ना कोई ख लाड़ी बगारा क्योंकि उसको बहुत पसंद है लेकिन अभी एक दिन में ही पूरा तोड़ आलेगा क्योंकि उसकी आदत है कोई भी किलोने वो लाता है उसको तोड़ खोड करके जोड़ना लगाना बस एक ही दिन में वो पूरा तोड़ आलता है क्या करेगा क्लब नहीं पुटेगा तो पटक पटक के तोड़के फिर उसको जोड़ेगा लगाएगा ऐसे करेगा तो हर इसका तीसरा दिन कोई ना कोई ट्वाइज आता ही रहता है और यहाँ देखिए यह दूद है दूद में इरोंने सेव डाल रखा है और फिर उसको मुह से फूख रहे हैं हुआ कि मैं किचन में दूद गरम करके रखती हूँ तो वहां ठेश हरी चीटिया आ जाती है तो फिर मैं क्या करती हूँ तो उसको गरम करने के बाद फिर मैं उसको हटा के ऐसे में जो गयरा पर करके लॉबी में या कहीं कमरे में ऐसी जगा रख देती हूँ तो फिर चीटिय आपधा लोग हो घृटे नेकम है टो मुझे साजी तरे मेरे और 2 HA मोसाहा वारी वडिता में टूका वुए टमाइन निकालके हस्बंट को दे दिया इधर खाने के लिए फिर मैंने देखा एक आएक कि मौसम जो है बहुत सुहाना सा हो गया था क्लाउडी सा वेदर हो गया था तो ये देखिए बहुत सुहाना सा मौसम हो गया था इधर मैं चाय पकोड़े भी बना रही थी तो इस मौसम में चाय पकोड़े अगर मिल जाए तो तो फिर क्या कहना मज़ा आजाता है ऐसे मौसम में तो बाकी के पकोड़े मैंने बनाने के लिए कड़ाई में छोड़ रखा था तो उधर बन रहा था तब मैंने थोड़ा सा इधर बलकनी में आकर मौसम देखा और उसके बाद फिर यहां पर जो पकोड़े बने तो इसको नि कि यहां या करा कि इधर बैगन के पकोड़े भी तल हूं गी थो हस्पा ड है ना हिस्ते हिख बीजत रेखि नीज रादी कि शीची फीसके की नियुकरत करदों गवे हैं रहे करें और बैगन से मनें ने ब्हुत के अधिया पकोड़े लेकिन मुझे वाली पकोड़े किया पेच्छा ये बैगंग्य पकोड़े जो बने थे ये घा जट फिर में देखा कि फिर मौसम उसके थोड़े देर बाद एकदम मतलब चेंज हो गया अचानक से को तेज सी आंधी उतुफान आ गया और यहां पर आपको दिख भी रहा होगा कि बादल जो हैं कितने काले हो गये हैं और पत्ते वगरा काफी हिल भी रहे हैं क्योंकि बहुत जोर की आंधी आ गई थी और बेटू यहां से बिल्कुल हटने को तयार ही नहीं था क्योंकि जब इस तरह के मौसम हो जाते हैं तो बेटू भी काफी नजॉय करता है खास तो अगर बारिश आ जाए तो वो तो बिल्कुल बालकनी से हटेगा ही नहीं उसका मतलब यहीं मन करता है कि बारिश में जाके भीगे तो फिर बहुत वुसकलों के बाद फिर मैं इसको मना कि यहां से किसी तरीके से अंदर ले गई और फिर देखते देखते इतनी जोर की बारिश आ गई तो यह पीछे की बालकनी से मैं आपको बारिश दिखा रही हूँ इससे पहले जो मैंने आपको दिखाया हूँ आगे की बालकनी थी तो वहां से मैंने आपको ऐसा मौशम दिखाया था कि बादल जो है कापी काले-काले हो गए थे हवा चलने लगी थी देखते देखते जोर की बारिश भी आ गई है तो यहां पर देखे कितनी जोर की बारिश हो रही है कितना सुहाना सा मौसम हो गया है तो बड़े तो इंजॉय करते ही है ऐसे मौसम को बच्चे भी काफी इंजॉय करते हैं और यहां पर आज नौरात कास्टमी वाला डीर था तो यहां पर मैंने कुछ डिब्बे वगारा इधर साप करके रख दिये है सूखने के लिए क्योंकि अभी इसमे मुझे यह चाय की पत्ती वेगारा नमक वेगारा और मौफली यह सब रखना है तो मैंने इधर इसको धुल के रख दिया था सूखने के लिए तो यह वीडियो थोड़ा लेट से जा रहा है और उसके बाद फिर यह है शाम का टाइम तो यहाँ पर शाम को मैं चाय बनाई थी उसके साथ यहाँ पर मैंने मुझ खली जो है उसको भूना है और इधर मैंने फास्ट वाला सबची बनाया है तो क्या हवा कि ऐस बैंट को ग्रेवी वाली सबची खानी थी तो मैंने इताथ ग्रेवी वाली सबची फास्ट के लिए आप्ट जाव का अमीमामा का लेली टिकलेका ठाप्ट अमीमामा कोड़ा कि तो हमी टिक्सों के से लंगा लेली ममाका जाप्टा जु लेली टिकलेका ले मामा में लेलिप्टिक नहीं लगा रहा बेटा तु छूद ना को में जाथी हमना काम करें लेलिप्टिक नहीं लगा रहा मामा तो बेटा तु फिर लेलिप्टिक लगा रहा मामा रही मामा मेंने कोई लेलिप्टिक नहीं गा या शिल गेम खेले छा और अभी बेटू की बाते आपने सुना क्या हुआ कि मैंने अचानक से देखा तो बेटू मेरी लिफ्टी निकालके और ऐसे अकेले मम्मा बेटा बनके खेलके इतना सुन्दर बोलके अपने आप से खेल रहा था तो मैंने कहा लो थोड़ा सा वीडियो बनाती हूँ तो यहीं पर मैं इसकी वीडियो थोड़ा से बना ली और यहां पर यह देखिए हमारी पूजा हो गई है मॉर्निंग की और फिर उसकी निश्टे की क्लिप है तो यहां पर मैं आज बना रहे हूँ राजमा तो राजमा बनाने के लिए मैंने यहां पर तेल डाला है सरसो को जब अच् पत्ते का तबगा दी दिया है और उसके बाद मैंने मसाले का पेष्ट बनाया था तो तो मसाले के पेष्ट में बस वही नार्मल चीजे लहस्दन प्याज, हद्रक, हरी मिर्च, जीरा इसका मैंने पेष्ट मनाया है पर सूखी मसालों में हलदी पाउडर, धनिया पाउडर फूपखासा सब्जी मसाला मैं डाल दें रही हूं और मैं रट चली पाउडर नहीं डालूँ गयानु क्योंकि मैं यहाँ पर हरी मिश्ट डाला है। अगर हरी मिश्ट डाला है तो मैं नहीं डालती हूँ इसके बाद फिर यहाँ पर टामाटर का पेश्ट मैंने बनाया था तो टामाटर की पेश्ट को डाल दूँगी उसके बाद फिर मैं यहाँ पर शॉल्ट डाल दूँगी और फिर इसको अच्छे से भूनूंगी जब तक इसमें से ओल जर अच्छे से सेपरट नहीं हो जाते हैं तब तक मैं इसको भूनना है और उधर मैंने क्या क्या था कि कुकर में मैंने राजमा जो है अच्छे से धूल के फिर उसमें अंदाजे से जितना पानी डालना था पाइन डाल के फिर मैंने उसमें कुछ आलू 4-5 मैंने इसमें डाले थे उबलने के लिए तो यहाँ पर राजमा और आलू जो अच्छे से वाइल हो गया है तो ज़्यादा तर्म मैं राजमा और आलू जो है एक साथी वाइल करके बनाती हूँ क्योंकि इससे क्या है कि अगर बेटू जो है राजमा नहीं खाता है तो वो आलो रहता है तो अच्छे से खा लेता है और खाने में टेस्ट भी जो है काफी अच्छा हो जाता है थोड़ा चेंज हो जाता है बहुत अच्छा लगता है तो यहां पर मसाले जो अच तब सॉफ्ट हो गए हैं कल गए हैं देखिए मैश हो जा रहे थे तो इसको मैं अब ढ़क के इसको कुछ देर के लिए पकने दूंगी तो यहां पर राजमा बनके रेटी हो गया है तो देखने में कितना टेश्टी लग रहा है खाने में भी काफी टेश्टी बना था और इसमें मैंने कुछ जान के एक दो आलू जो है मैंने ऐसे रहने दिया है उसको मैश नहीं किया है बाकी की आलू मैंने मैश कर दिये हैं क्योंकि हो सकता है मतलब उसको बीटू को थोड़ा तीखा लगे तो वो ना खाए तो इसलिए मैंने एक दो आलू जो ऐसे ही रहने दिया है उसको ज्यादा मैश नहीं किया है और यहां पर मैं राजमा आपको निकाल के दिखा दे रही हूं चावल के साथ तो राजमा चावल बनके हमारा तयार है तो पहले वाले ब्लॉग में मैंने आप लोगों किशार किया था कि मेरे हस्बंड जो हैं लेके आए हुए थे दुपट्टा मतुरा से जो की काफी अच्छा था मैंने आपको पहन के दिखाया था वीडियो में लेकिन मैंने आपको कहा था कि मैं बाद में आपको अच्छे से दिखाऊंगी और मैंने कहा था कि एक skirt भी लेके आये थे वो भी काफी अच्छा है तो ये जो मैं आपको दिखा रही हूँ तो ये वही skirt है और वो जो मैंने pink वाला आपको दिखाया वो दुपट्टा था तो मैं रखने जा रही थी ऐसे तो मुझे याद आ गया तो मैंने कहा चलो लगे आप लोगों को दिखाई देती हूँ तो ये देखिए इस skirt देखने में कितना सुंदर लग रहा है और जो ये दुपट्टा है ये काफी लंबा चोड़ा है इसके लियंद जो है काफी अच्छी है क्योंकि बहुत सारे दुपट्ट्टे ऐसे होते हैं जो छोटे होते हैं त तो में बाद में आप लोगों को दिखा दूँगी और इस वीडियो को यहीं पर अंड करते हैं अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी तो आप लोग लाइक शेर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मर फूलिएगा और कॉमेंट करके जरूर बताईएगा कि मेरी वीडियो आपको कैसी लगी और जो भी न्यूमारे चैनल पर आते हैं अगर उनको वीडियो पसंद आती तो बिना सब्सक्राइब के मत चाहिएगा आपसे मिलते हैं नेस्ट व्लोग में अच्छ व्लोग के साथ तक लिए बबबार